Welcome to my channel Debit Your Knowledge आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि annual increment के बाद आपकी basic पे कितना होता है या फिर आपकी basic salary कितनी हो जाती है Under 7 CPC Annual increment या तो 1st July को होता है या तो 1st January को होता है ये depend करता है कि आपकी appointment कब हुई आपका promotion कब हुआ आपका financial upgradation कब हुआ Under M.A.C.P. basic pay after annual increment मता annual increment होने के बाद आपका basic pay कितना होगा आपकी basic salary कितनी होगी इसके लिए आपको कोई calculation करने की जरुरत नहीं है केवल आपको एक table देखने है जिसे हम 7 CPC pay matters table कहते हैं जिसे आप आराम से Google पे जाकर download कर सकते हैं ठीक है अब मैं example देती हूँ यहाँ पर मैंने 7 CPC pay matters table का एक snip करके दिखाया है और इसी के साथ मैं आपको समझाओंगी कि कैसे हम अपना basic pay देख सकते हैं अगर आपका increment होता है समझ लीजिए मेरा current level 7 है मेरा current level 7 है और मुझे current basic pay 47600 मिल रही है तो यह level 7 है इस table में 47600 यह मुझे current basic pay मिल रहा है और मेरा increment एक January 2022 को होता है तब मेरा basic पे कितना हो जाएगा टेबल में जो मेरी current basic pay से next वाला जो amount given है जो कि 49000 है यह मेरा basic pay हो जाएगा एक January 2022 से ठीक है और जब एक January 2023 को मेरा फिर से annual increment होगा तो मेरा basic पे कितना हो जाएगा 50500 similarly ऐसे ही कर करके आपको next number amount देखते जाना है उसी के according आपका जो basic pay है fix होता है जब भी आपका annual increment होता है चाहे 1 January को हो या 1st July को हो एक और example देख लेते हैं समझ लीजे कि आपका level 3 है आपको current basic pay मिल रहा है 22400 table में देखो तो यह है 22400 annual increment हो रहा है 1st July 2022 को आपको कितना basic pay मिलेगा 1st July 2022 से आप अपने level पे देखोगे कि आपका current basic pay 22400 है इसका next वाला देखिए जो कि होता है 23100 यह आपका basic pay हो जाएगा after annual increment ठीक है उसके बाद देखिए अगर मेरा 1st July 2023 को फिर से annual increment होता है मेरा बढ़ोतरी होती है मेरी basic salary में तो मेरी basic salary कितनी हो जाएगी 1st July 2023 से इसका next वाला देखिए 23100 से अब फिर आपका यह वाला current level हो जाएगा इसका next वाला आप देखेंगे तो कितना होता है 23800 रुपे similarly next year जब आपका 1st July 2024 में annual increment होगा तो आपका basic पे कितना हो जाएगा 24500 and so on इसी तरीके से आप इस table का इस्तमाल करके अपना basic page आन सकते हैं after annual increment ठीक है I hope आपको यह छोटी सी वीडियो समझ में आई होगी अगर आपको समझ में आई है तो like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए मेरी चानल debit your knowledge को Thank you very much, bye-bye